Hey guys, welcome to the new lecture. इस लेक्चर में हम सीखेंगे एरर्स को पढ़ना। हम एरर्स को पढ़ना सीखेंगे। मुझे कई सारे मैसेज आए थे अभी तक कि मेरे प्रोग्राम में ये एरर आ रही है, मेरे सिंटैक्स में ये एरर आ रही है, तो मुझे सॉल्व करके बताइए। तो मैंने कई सारे एरर्स को देखे और मुझे समझ में आया कि एरर्स तो बहुत ज़्यादा छोटे चीज़ थे उसमें, लेकिन प्रॉब्लम ये था कि जो प्रोग्रामर जो मुझे भेज रहा था कि आप मेरे में ये एरर आ रही है, तो उसे पढ़ना ही नहीं आ रहा था कि एरर बोल क्या रहा है। तो मैं सोचा कि उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं जिसमें आपको मैं बताऊं कि एरर को पढ़ते कैसे हैं। जैसे कि मैं आपको पिछले वीडियो में बोला था कि ये वाला जो सेक्शन है कोर्स का, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन होने वाला है, क्योंकि अभी तक आपने loops, function, variable, data types इन सभी के बारे में पढ़ा है और ये सभी चीज़ आपको कोई भी बता देता, पर मेन प्रॉब्लम आती है एरर्स में। अगर आपको एरर सॉल्व करने नहीं आता है तो आपको प्रॉब्लम होगी आगे चल के। ऐसा नहीं है कि आप बिगनर प्रोग्रामर है इसीलिए आपके में एरर आ रही है। एरर एक्सपीरियंस प्रोग्रामर के प्रोग्राम में भी आती है, पर डिफरेंस बस ये होता है कि उन्हें एरर को सॉल्व करने और उसको फिक्स करने का तरीका मालूम होता है और आपको वो पता नहीं है, और आपको जनरली कोई वो बताता भी नहीं है। तो चलिए अब हम बात करते हैं एरर्स की। अभी मैंने एक फ़ाइल में एक प्रोग्राम बनाया हुआ है और इस प्रोग्राम में हो सकता है कोई एरर हो। अगर मुझे अभी तक नहीं पता कि ये एरर है तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे सेव करके एक बार रन करता हूँ। तो ये देखिए हमारे पास यहाँ पे एरर मैसेज शो हुई है। तो अभी मेरे पास यहाँ पे एरर मैसेज शो हुई है और ये एरर का लाइन है और ये एरर का बॉडी है। बॉडी एरर का इसको बोलते हैं जो कि पूरा का पूरा सिंटैक्स हो, ये पूरा एक बॉडी होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अब हम बात करते हैं हमें एरर को पढ़ना कैसे है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि अगर आपके प्रोग्राम में एरर आ रहा है तो आपको सबसे पहला चीज़ जो करना है, आपको पैनिक नहीं करना है, ओके। और उससे प-, उसके बाद सबसे पहले आप क्या देखेंगे, आप यहाँ पे फाइल का नाम देखेंगे। फाइल का नाम है unit five dot P Y. मेरे इस फाइल में एरर आई है। और उसके बाद हमारे पास लाइन दिया हुआ है लाइन 47, जो कि ये लाइन है 47 लाइन। मेरे इस लाइन में प्रोग्राम में एरर आई है। और नेक्स्ट लाइन में आपको python ये वाला लाइन प्रिंट करके दिया है और बताया कि इस लाइन में एरर आई है, डिस्प्ले करके दिखाया है। और उसके बाद, उसके बाद आपके यहाँ पे एरर का टाइप दिया हुआ है कि आपको किस टाइप का एरर आई है। यहाँ पे syntax error आई है हमारे पास। और उसके बाद हमारा एरर का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। ये एरर का डिस्क्रिप्शन कभी-कभी कुछ वर्ड का होता है और कभी-कभी कुछ लाइन का होता है। जिस टाइप का एरर होता है उस हिसाब से यहाँ पे सिंटैक्स आएगी आपके पास। और हमें क्या देखना है, हमें यहाँ पे इस एरो को देखना है। इस एरो जहाँ ये एरो पॉइंट कर रहा है, हो सकता है यहाँ एरर आई हो या इसके पहले आई हो या इसके बाद आई हो। तो ये एक टोकन है, इस टोकन में एरर दिखा रहा है हमें। तो अगर हमें इस एरर को सॉल्व करना है तो हमें सबसे पहले देखना होगा कि हमारे पास ये एरो कहाँ आई है। तो हमारे पास एरो आई है नाइन में। तो नाइन में एरो आई है, इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास यहाँ पे syntax error है कोई सा। तो अभी तक हम यहाँ जानते हैं कि हमारा जो इंट है ये एक फंक्शन है और फंक्शन क्लोज ब्रैकेट लेता है। तो हम यहाँ पे क्लोज ब्रैकेट लगा देते हैं, हम यहाँ पे आगे में भी लगा लेते हैं। अब मैं अगर इसे सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास फिर से एक एरर आई है, पर इस बार हमारे पास यूनिट 5.py file के फोर्टी नाइन्थ लाइन में हमारे पास एरर आई है। तो फोर्टी नाइन्थ लाइन हमारे पास क्या है, तो हमें इस लाइन में इस बार एरर आई है, तो हमें इस लाइन को सॉल्व करना है। तो इस लाइन में हमें बोला गया है हमारे पास प्रिंट स्टेटमेंट में एरर आई है और हमारे पास syntax error आई है, और इस बार हमारे पास कुछ वर्ड का नहीं, एक लाइन का पूरा सिंटैक्स आया कि हमारे पास एरर क्या आई है। तो हमारे पास लिखा है missing parenthesis in call to function, मतलब हमारे जो प्रिंट फंक्शन है और फंक्शन में हमें ब्रैकेट से कॉल करना होता है किसी भी फंक्शन को। तो हमें यहाँ पे बताया कि फंक्शन को हमें यहाँ पे ब्रैकेट लगाना है। तो अब अगर हम इसे सेव करके अगर रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है, हमारे पास पूरा एरर ख़त्म हो चुका है। तो हमें ऐसे किसी भी एरर को सॉल्व करनी है, प्रोसीजर बाय प्रोसीजर आपको सॉल्व करनी है। हमारे पास कोई और तरीके के syntax error भी हो सकते हैं, जैसे अगर मैं यहाँ पे प्रिंट के जगह यहाँ पे करली ब्रेसेस लगा दूँ और अब मैं इसे सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास फिर से यहाँ एरर आई है। और फिर से ये एरर आने से सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कि आपको पैनिक नहीं करना है, और पैनिक नहीं करके आप सबसे पहले देखेंगे फाइल का नाम और फाइल का लाइन, और फाइल का लाइन यहाँ पे डिस्प्ले हो चुका होगा। और डिस्प्ले होने के बाद यहाँ पे जो एरर शो हो रही है, एरो में एरर शो होगी, और वो एरर किस टाइप का है, syntax error है, और हमें उसको क्या करना है, हमें यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि हमें करली ब्रेसेस नहीं, हमें राउंड ब्रैकेट लगाना है। तो हम अगर अब यहाँ पे राउंड ब्रैकेट लगा के सेव करके रन किए तो हमारे पास परफेक्ट आंसर आएगा, हमारे पास कोई एरर यहाँ पे शो नहीं हो रही है। तो इस वीडियो में हम syntax error को कैसे सॉल्व करना है उसको हम स्टेप बाय स्टेप देखें। अब हम बात करेंगे अगले लेक्चर में रन टाइम एरर को हमें कैसे सॉल्व करना है, हम उसके बारे में देखेंगे। तो आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। Thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content.